अब बात करेंगे Application of Gauss Theorem की। Application of Gauss Theorem apply करने जा रहे हैं। Application of Gauss Theorem, थोड़ा हम इसको रिचार्ज कर लें, तब तक आप लोग भी पानी पी लीजिए। तो हम बात करने जा रहे हैं application of Gauss Theorem, Gauss Theorem को अप्लाई करने जा रहे हैं। पहली हेडिंग डालिए, deduction of Coulomb's law from Gauss Theorem. Deduction of Coulomb's law from Gauss Theorem. Gauss Theorem की मदद से हम कूलम्ब्स लॉ को प्रूफ करने जा रहे हैं। क्या होता है देखो ध्यान से, बहुत टेक्निकल चीज नहीं है। एक चार्ज Q1 है, एक चार्ज Q2 है, आर डिस्टेंस पे रखा हुआ है, उसके बीच में फोर्स काम करेगा। क्या होता है, F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. एक Gauss Theorem है, सॉरी एक कूलम्ब्स लॉ है। <clears throat> अब देखिए, सपोज एक चार्ज यहां रखा हुआ है प्लस क्यू, इसने चारों ओर एक electric field क्रिएट कर रखा, ठीक है। तो हमने, या electric field बोले तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स, हमने क्या किया, इसके चारों ओर एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ कर दिया, गॉसियन सरफेस ड्रॉ कर दिया। ये स्फीयर है, दिख रहा हो तब भी है, ना दिख रहा हो तब भी है। और यहां से आर डिस्टेंस पर electric field है ई, आर डिस्टेंस पर electric field है ई। अब बताइए Gauss Theorem के हिसाब से अगर हम यहां Gauss Theorem अप्लाई करें तो इस सरफेस से गुजरने वाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा? उसका तरीका क्या होता है? तरीका यह होता है कि इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया डीए, और इससे हमने फ्लक्स निकाल लिया, इलेक्ट्रिक फ्लक्स थ्रू। देखिए तरीका क्या होता है, पहले फ्लक्स अपने फॉर्मूले से निकालिए आप, ई डॉट डी एस को इंटीग्रेट करके, जैसा कि गॉस में हमने यूज किया, और फिर अपना जब निकल आए बोले गॉस साहब ने ये बताया था, और दोनों को इक्वेट कर दीजिए, तो अपने आप electric field की वैल्यू निकल आएगी। ठीक है, सभी क्वेश्चंस में, सभी हेडिंग्स में यही कॉन्सेप्ट है। पहले आप एक गॉसियन सरफेस ड्रा करिए, वो कैसे ड्रा होगा हम समझाएंगे। इसके बाद उसके एक छोटे से एरिया एलिमेंट से फ्लक्स निकालिए, फिर इंटायर सरफेस के लिए निकालने के लिए इंटीग्रेट कर दीजिए, अपना फॉर्मूला निकाल लीजिए कि भाई मैंने फ्लक्स इतना निकाला। फिर आप कहिए कि गॉस साहब ने कहा था क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, और अपने फ्लक्स को गॉस वाले फॉर्मूले से बराबर कर दीजिए, अपने आप electric field निकल आएगा। ठीक है, तो electric flux through small area element, small area element, small area element से जो फ्लक्स है उसको निकालते हैं। D phi E, E dot D A, दोनों के बीच एंगल जीरो है तो ये हो गया ई डी ए। <clears throat> फिर आप निकालेंगे electric flux through the entire surface, electric flux through the entire Gaussian surface, Gaussian surface phi E निकाला तो इसको क्लोज इंटीग्रल कर दिया ई डी ए, ई बाहर हो गया और डी ए है फोर पाई आर स्क्वायर। ये हमने निकाला इलेक्ट्रिक फ्लक्स, वारे हम, ये हमने फ्लक्स निकाला। समझ में आई बात? समझ में आ रही बात? अच्छा नहीं, ये हमको मालूम समझ में आ रही है, हम ये जगा रहे हैं कि मतलब <laughs> जगते रहो, होता नहीं रात में ऐसे कहीं जागते रहो, ऐसा लोग चिल्लाते हैं। अब गॉस के हिसाब से क्या होगा, यहां लिख रहे हैं बाय Gauss Theorem, गॉस साहब के हिसाब से फ्लक्स क्या होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये गॉस साहब ने कहा था। तो क्या मैं जो कहूंगा वही तो गॉस की वैल्यू होगी, जो मेरी वैल्यू आएगी वही गॉस की वैल्यू आएगी। कोई बहुत बड़े थोड़े तीरंदाज थे, हम भी तो उतने ही बड़े हैं, वो, वो थे अब हम हैं। तो मेरा फ्लक्स और इनका फ्लक्स दोनों बराबर होंगे कि अलग अलग होंगे? एक ही होंगे। तो दोनों वैल्यूज को इक्वेट कर दो, यानी पहले फ्लक्स अपने फार्मूले से निकालिए ई डॉट डी ए से, जो निकल के आए गॉस की वैल्यू से उसको इक्वेट कर दीजिए। तो दोनों इक्वेशंस को इक्वेट करिए, ये नोट कर लीजिए पहले। हो गया। अब इक्वेटिंग इक्वेशन वन एंड टू, दोनों को इक्वेट कर देते हैं। इक्वेशन वन एंड टू जब इक्वेट करेंगे तो हमने निकाला E into four pi R square और गॉस ने निकाला Q upon epsilon naught. E की वैल्यू क्या आएगी, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अब आप कहेंगे डायरेक्ट लिख देते, क्या दिक्कत थी, अरे चूंकि गॉस का अप्लाई करना था इसलिए लिखना पड़ा। अब जरा देखिए ध्यान से, हमको आर डिस्टेंस पर electric field की वैल्यू निकल आई, अब जरा समझिएगा, अगर इस electric field में हम एक टेस्ट चार्ज रख दें तो बताइए electric field इस पर फोर्स लगाएगा? यानी if Q naught, if a test charge Q naught is placed in electric field, then force acting on Q naught, force acting on Q naught, F is equal to क्या होगा, Q naught into E। E का मान रख दो तो ये आएगा one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R square. Coulomb साहब के दांत निकला, अरे वाह मैंने फॉर्मूला सही बनाया था, मेरे फॉर्मूले को गॉस साहब ने वेरीफाई कर दिया, यानी कि कूलाम को 100 में 100 नंबर मिल गए। तो this is the Coulomb's law लिख देंगे, this is the Coulomb's law. तो अगर आपसे कहा जाए कि verify Coulomb's law by Gauss theorem, तो this is the way for the verification of Coulomb's law by Gauss theorem. <clears throat> सभी ने कर लिया, हो गया। तो ये पहला एप्लीकेशन है Gauss Theorem की मदद से कूलाम्स लॉ को प्रूफ करना। हो गया। हाँ, किसी इलेक्ट्रिक, इसके पहले का आपने क्लास अटेंड नहीं किया क्या? किसी electric field में आपको electric field की इंटेंसिटी पढ़ाई गई है कि किसी electric field में अगर कोई टेस्ट चार्ज रख दिया जाए तो उस पर फोर्स जो लगता है, फोर्स अपॉन टेस्ट चार्ज को इंटेंसिटी ऑफ electric field कहते हैं। नहीं, कु-, नहीं, नहीं, कूलाम्स की वजह से नहीं है, electric field की वजह से है। कूलाम्स की वजह से केवल नहीं है, electric field की वजह से फोर्स काम कर रहा है। नहीं समझे? कूलाम साहब ने बताया था, कूलाम्स लॉ ने बताया था, लेकिन वो फील्ड कॉन्सेप्ट था ना भाई। देखिए, दो चार्जेस के बीच फोर्स काम कर रहा है, ना तो वो टच कर रहे हैं, ना तो वो एक दूसरे को इंटरेक्ट कैसे कर रहे हैं, तो एक फील्ड है उसके चारों तरफ, उस फील्ड की वजह से हो रहा है, तो फोर्स फील्ड की वजह से ही लगता है। नहीं समझे?
दूसरा लिखिए electric field due to, next topic है electric field due to an infinite, infinite straight uniform, straight uniform charged wire, charged wire. <clears throat> Electric field due to an infinite straight uniform charged wire. जरा सावधान, जो वायर है वो यूनिफॉर्म, सॉरी इनफाइनाइट लेंथ का है। तो अब क्या करेंगे जरा समझिएगा। ये एक वायर, चूंकि वायर के अंदर हमको चार्ज दिखाना है इसलिए वायर को थोड़ा सा हम ये ऐसे बना देंगे हम, मतलब ये इनफाइनाइट लेंथ के लिए वजह से बना रहे हैं हम। अरे ये एक वायर है जो इनफाइनाइट लेंथ का है और इसको हमने चार्ज दिया। कैसा चार्ज देंगे? प्लस क्यू। प्लस क्यू अपनी केवल कन्वीनियंट के लिए। तो प्लस क्यू चार्ज इसमें पूरी वायर में फैल जाएगा कि एक जगह कॉन्सेंट्रेट रहेगा, एक जगह कॉन्सेंट्रेट रहेगा या पूरे वायर में फैल जाएगा? पूरे वायर में फैल जाएगा। हमने कहा इसका चार्ज बताओ कितना हमने दिया, तो आपने वायर पे सीढ़ी लगाई, चढ़ गए आप लेके चार्ज नापने वाला, और क्या नाप लोगे? नहीं नाप पाओगे। हाँ, इन, नहीं, कहे, क्यों इनफाइनाइट होना चाहिए? ऐसा थोड़ी होता है। हमने, हमने पांच, वो एक अलग बात कितनी हो सकती है वो अलग बात है। हमने सौ लोगों को बुलाया, एक रोटी बनाई, सौ लोगों को बांटो, अब तुम्हारी मर्जी बांटो उसको, एक एक मालिकुल खाओ जा करके, हमसे क्या मतलब? समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? वो चार्ज ऐसा थोड़ी होता है कि सौ लोगों को बुलाएंगे तो हम ज्यादा खाना बनवाएंगे, हमने कम खाना बनवाया, खाओ खाओ नहीं जाओ, एक एक आधी आधी रोटी खाओ, वो एक अलग चीज है। और आपको मालूम है एक कूलाम चार्ज हमने उस दिन बताया था कितना होता है, बताया था ना? यानी अगर किसी कंडक्टर से ten to power nine electron per second transfer किया जाए और एक सौ अस्सी साल तक ट्रांसफर किया जाए, तब उस वाले कंडक्टर में एक कूलाम चार्ज होगा। उससे हमसे मतलब नहीं है, एक सौ अस्सी साल हो चाहे एक साल हो, कुल मिलाकर के इनफाइनाइट लेंथ में चार्ज है। अब हम इसका चार्ज नापेंगे कैसे? तो हम मान लेंगे कि हम यहां अब मानेंगे कि let lambda is charge per unit length, charge पर इसका एक मीटर लेंगे वायर और एक मीटर का चार्ज निकाल लेंगे। वो तो निकाल सकते हो ना, एक मीटर को चार्ज निकालेंगे। हम चार पांच लोगों से मिले, भैया कितनी रोटी मिली? बोले इतना टुकड़ा मिला एक ग्राम, तुमको कितना मिला? एक ग्राम मिला। तो हमने देखा एक मीटर में पांच ग्राम रोटी बांटी गई, तो हम समझ गए कि पर यूनिट लेंथ पांच ग्राम ये डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। तो लैम्डा हमने मान लिया चार्ज पर यूनिट लेंथ, हमने मान लिया। इसको कहते हैं linear charge density, linear charge density. <clears throat> अब देखो ध्यान से, अब ये इलेक्ट्रिक जो फील्ड, ये जो हमने चार्ज दिया है, ये electric field क्रिएट करेगा। तो अब इस electric field को बंद करो। किसी वायर को आप अगर चार्ज देते हो, उससे इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरती हैं, निकलती हैं चारों तरफ। इसको बंद कैसे करेंगे? अगर बंद करेंगे तो किस प्रकार का सरफेस बंद होगा इसका? ऐसे बंद कर रहे हैं आप, एक सिलेंडर बनेगा। अब सिलेंडर की लेंथ कितनी ले? अब लेंथ तो हम वो इन्फाइनाइट हो जाएगी, तो हमने इसकी एल लेंथ को कवर कर दिया, हमने इसकी एल लेंथ में इसको सिलेंड्रिकली बंद कर दिया, ऐसे इसको बंद कर दिया, और हमने कहा ये एल लेंथ में बंद किया। अब बताइए इस सिलेंडर के कितने सरफेस हैं? तीन सरफेस हैं। एक तो कर्व सरफेस है, एक ऊपर का सरफेस है, एक नीचे का सरफेस है। देखो ध्यान से, इस ऊपर के सरफेस का जो डीए है इधर है, नीचे के सरफेस का एरिया एलिमेंट नीचे है, और इस वाले का एरिया एलिमेंट इधर की ओर है। अच्छा, electric field की डायरेक्शन क्या होती है? पॉजिटिव चार्ज से दूर की तरफ। तो electric field हर जगह ऐसे होगा, electric field हर जगह ऐसे होगा। सही कह रहा हूं, नहीं कह रहा हूं? ये हमने जो बंद किया है, हमने बंद किया कि पहले अपने आप पहले से ये बना हुआ था, हमने बंद किया है जानबूझ के। हम ऊटपटांग बंद कर सकते थे, लेकिन हमने कहा ऊटपटांग तरीके का सरफेस नहीं बनाएंगे, ऐसा सरफेस बनाएंगे जिसका थीटा यानी angle between area element and electric field constant रहे या हर ज-, कई जगह कांस्टेंट रहे। तो देखिए इस सरफेस का नाम क्या है? Gaussian surface. तो डायग्राम समझ में आया। <clears throat> अब तरीका देखिए, तरीका हमने क्या कहा, तरीका सब जितने डेरिवेशन सब में सेम है। हम electric field को बंद करेंगे, ठीक है, फिर उस गॉसियन सरफेस के एक स्मॉल एरिया एलिमेंट से गुजरने वाला फ्लक्स निकालेंगे, फिर उसको इंटीग्रेट कर देंगे, टोटल फ्लक्स मिल जाएगा। मैं अपनी कैलकुलेशन से करूंगा, फिर मैं कहूंगा कि गॉस साहब ये बोल के गए हैं, क्योंकि मैं गॉस से कम तो हूं नहीं, इसलिए जो मैंने कहा वही गॉस ने कहा। दोनों फ्लक्स की वैल्यू को इक्वेट कर देंगे, electric field की वैल्यू मिल जाएगी। तरीका समझ में आया क्या करना है? तो देखिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ये, ये सरफेस वन है, ये सरफेस टू है, ये सरफेस थ्री है।
तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स तो चाहे तो अलग-अलग सरफेस के लिए आप निकालिए, ठीक है, या आप इसको दिखा सकते हैं electric flux passing through the Gaussian surface, entire Gaussian surface. हम सब लिखे दे रहे हैं, एक साथ लिख रहा हूं मैं, कोई दिक्कत, कंफ्यूज हो जाएंगे आप। Electric flux passing through the small area element, small area element of surface 1, surface 1 के लिए हम निकाल रहे हैं, इसको हम लिख देंगे डी फाइव वन। अब बताइए सरफेस 1 में electric field और एरिया वेक्टर के बीच एंगल, तो ई डॉट डी ए और angle E D A cos 0, तो ये आ गया ई डी ए। कोई दिक्कत? अच्छा, electric flux through 2 and 3 क्या होगा? 0, डायरेक्ट कर दें। ये नोट करिए, डायग्राम चूंकि ज्यादा जगह कवर कर रहा है ना, इसको नोट कर लीजिए, इसको रब करेंगे ऊपर। थोड़ा यहां लिखे दे रहे हैं, electric flux through the surface 2 and 3, direct zero कर दें। डायग्राम क्लियर है? यहां लिख दोगे as theta is equal to 90, आपको प्रूफ नहीं करना है। आप कहेंगे चूंकि 2 और 3 में थीटा 90 है इसलिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स यहां से और यहां से जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब हम इंटायर गॉसियन सरफेस से निकालने जा रहे हैं इलेक्ट्रिक फ्लक्स, तो इसी वैल्यू को इंटीग्रेट कर दो, electric flux through the entire Gaussian surface, electric flux passing through the entire Gaussian surface, entire Gaussian surface, phi E is equal to integrate E D A, इसके लिए निकलना, लिखना है और सब जीरो हो गया जाकर के। क्योंकि ये सरफेस क्लोज है इसलिए इसका नाम क्या लिया जाएगा, क्लोज इंटीग्रल। अब आप कहेंगे अभी तो आपने लाइन इंटीग्रल कहा था, लेकिन हमने इस फ्लक्स को क्लोज कर दिया है इसलिए हमने क्लोज इंटीग्रल लगाया है। अब बताओ ई तो बाहर हो गया, डीए इसका सरफेस एरिया कितना है, ये जो गॉसियन सरफेस है इसका सरफेस एरिया कितना है, ये आर है, हैं? नहीं ठीक है, हाँ करें मतलब गलत थोड़े तुम बोल रहे हो, हैं? बोले अरे गलत है क्या? अरे किसी ने कहा area of circle can pi R square, मैंने कहा हैं? बोले length, length into breadth into height, बोले ऐ करेंगे मतलब गलत होगा। हाँ two pi R H, two pi R H बोले तो एल, ये हमने फ्लक्स निकाल लिया। यहां तक बात समझ में आई? जितने डेरिवेशन होंगे सबका कॉन्सेप्ट सेम होगा। Electric field को आप बंद करोगे किसी सरफेस के अंदर, आप कहोगे ये गॉसियन सरफेस है, आप उसके एक छोटे से एरिया एलिमेंट से फ्लक्स निकालोगे और उसको इंटीग्रेट कर दोगे, ये आपका फार्मूला। अच्छा, Gauss Theorem क्या कहती है? By Gauss theorem, Gauss theorem के हिसाब से इस, इस गॉसियन सरफेस से जो फ्लक्स पास हो रहा होगा वो कितना होगा? फॉर्मूला क्या होता है? क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट, ये तो होगा। अच्छा, इस सिलेंडर के अंदर जो wire आपने बंद किया है उसका एरिया, उसका, उसका चार्ज कितना होगा? भाई इसके अंदर का चार्ज चाहिए ना टोटल, तो आपने इस सिलेंडर के अंदर, जिस गॉसियन सरफेस के अंदर जो चार्ज इनक्लोज किया है वो टोटल चार्ज कितना है? लैम्डा एल। भाई देखिए यूनिट लेंथ के लिए आपने लैम्डा माना, जब लेंथ वन है तो चार्ज लैम्डा है, जब लेंथ एल है तो चार्ज लैम्डा एल है, यानी क्यू की वैल्यू क्या आएगी? Lambda L upon epsilon naught. AP Vajpayee ने निकाला E into two pi R L. Gauss साहब बता के गए थे lambda L upon epsilon naught. क्या एपी वाजपेयी ने गलत निकाला? नहीं, जो गॉस ने बताया वही हमने निकाला, हम और गॉस बराबर, तो दोनों को इक्वेट कर दो। मैं इस डायग्राम को रब कर दूं, बना लिया है ना? Equating equation one and two, equation one and two, E into two pi R L is equal to lambda L upon epsilon naught, L L cut गया तो ई की वैल्यू क्या आ गई? One upon two pi epsilon naught into lambda upon R. ये electric field होगा। क्या यहां एल आया? एल हमने अपने आप बंद किया था तो एल गायब भी हो गया, अपना पर्पस सॉल्व कर दिया हमने।
यहां लिख देंगे as lambda upon L is equal to Q upon L is equal to lambda, so Q is equal to lambda L. ये आपने क्यू रखा है, कहां से आया ये लिखना पड़ेगा। जो electric field हमने निकाला है उसकी डायरेक्शन क्या है, जरा गॉस जो हमने भी बनाया था, अब चूंकि हमने तो रब कर दिया है, ये हमने सिलेंडर बनाया था ऐसे, ये चार्ज था, ये आर डिस्टेंस थी, ये electric field था। तो electric field की डायरेक्शन क्या है? इधर की ओर, इधर इधर होगा। क्या डायरेक्शन है? आर की डायरेक्शन में है, जिधर आर है रेडियस के अलोंग है कि नहीं है, रेडियली आउटवर्ड कह सकते हैं, यानी ये जो ई है वो रेडियली आउटवर्ड आ रहा नहीं आ रहा है, आ रहा है ना, तो डायरेक्शन electric field का हो गया। अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो किसी भी स्केलर क्वांटिटी को वेक्टर फॉर्म में लिखने का तरीका क्या होता है? किसी स्केलर क्वांटिटी को, हाँ, उस जिस डायरेक्शन में वो क्वांटिटी है उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दो। तो अगर हम इन वेक्टर फॉर्म लिखें, इन वेक्टर फॉर्म, तो E is equal to one upon two pi epsilon naught lambda upon R into R unit vector से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये वेक्टर क्वांटिटी बन जाएगा। कभी-कभी electric field I J K के टर्म में दिया जाता है, ध्यान रखिएगा। तो E dot D S D phi निकालना होता है उससे। देखिए अगला है electric field due to a uniformly charged infinite plane sheet, infinite plane sheet. जरा समझिएगा, एक प्लेन शीट है हमारे पास और वो इनफाइनाइट है, यानी एरिया उसकी इनफाइनाइट है। अब हम इनफाइनाइट तो यहां बना नहीं पाएंगे, ये infinite plane sheet है, इसका एरिया इनफाइनाइट है और हमने इसको चार्ज दिया। कैसे दिया ये हमारी जिम्मेदारी, हम कैसे दे रहे हैं इसको। इसका एरिया इनफाइनाइट है तो हमने इसको चार्ज दिया तो चार्ज यूनिफॉर्मली इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो गया। हमने कहा था किसी भी कंडक्टिंग प्लेट को या कंडक्टर को चार्ज देने पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है।
अब इसके चारों ओर electric field क्रिएट होगा। ये शीट है, इसको चार्ज दिया, इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे और ऐसे दोनों तरफ से निकलेंगी, चारों तरफ से, हर तरफ ऐसे ऐसे निकलेंगी और ऐसे भी निकलेंगी। अब इन इलेक्ट्रिक लाइंस को बंद करो। कैसे बंद करोगे? देखो ये अब हम दो ही हाथ है ना, वैसे मास्टर के चार हाथ होने चाहिए। ये, ये है, पकड़ में नहीं आएगा, और ठीक है समझ पकड़े हैं, ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। ये इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, ऐसे इसको हमने बंद कर दिया ऐसे। अब मतलब दूर पकड़े हैं, हम इसको छोड़ेंगे तो गिर जाएगा, ठीक है। हमने इसको ऐसे बंद कर दिया। कैसे बंद करें ये हमारी मर्जी है। जैसे एनसीईआरटी उठाओगे तो उन्होंने रेक्टेंगुलर बॉक्स से इसको बंद कर दिया है। तो जरा देखिए ध्यान से, सावधान, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे गुजर रही हैं, ये फील्ड है, ये प्लेट है, इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे गुजर रही हैं, ऐसे भी हैं और ऐसे, ये इलेक्ट्रिक लाइन गुजर रही है। अबे रुक भाई, ठीक है, इसको बंद करते हैं। तो इसको हम ऐसे बंद कर रहे हैं, जरा देखो कैसे बंद करेंगे। ये हमने सिलेंड्रिकली इसको बंद कर दिया, इसके आर पार पार कर दिया, इसको, इसको सिलेंड्रिकली बंद कर दिया। समझ आ रही बात नहीं आ रही है? यानी इलेक्ट्रिक लाइंस ये ऐसे थी ना, ऐसे ये plane sheet थी, तो हमने इसको बंद करना था, तो ऐसे हमने इसको बंद कर दिया उठा करके। अब चाहे रेक्टेंगुलर बंद करो चाहे सर्कुलर बंद करो। तो ये जो बंद किया इसका टोटल एरिया कितना था, ए। अब एक प्रॉब्लम है, जो इसको हमने चार्ज दिया है, क्या इस चार्ज की वैल्यू आपको मालूम है? नाप सकते हो? <clears throat> नहीं नाप सकते हो ना। तो हमने मान लिया कि let sigma be the surface charge density. Surface charge density का मतलब चार्ज पर यूनिट एरिया। जैसे वहां पर हमने बताया था linear charge density, charge per unit length. तो अगर इतना आपने प्लेट को घेरा है electric field को, इसे ये इलेक्ट्रिक लाइन गुजर रही है, तो इतने का चार्ज कितना होगा, सिग्मा इंटू ए। वो बात की बात है। जरा देखिए, इसको हमने बंद किया है, इसको कहा गॉसियन सरफेस। अब बताइए इसमें कितने सरफेस हैं? इस गॉसियन सरफेस में कितने सरफेस हैं? तीन सरफेस हैं। एक तो ये कर्व सरफेस है, एक ये टॉप है, एक ये टॉप है। अब ऐसे लिखते तो बॉटम कहते हैं, ऐसे हमने इसका टॉप कह दिया। तो देखिए इसका छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया हमने। डायग्राम समझ में आ रहा है ना, दिख रहा है क्लियर? मतलब ये क्लियर, बोर्ड क्लियर, हमारा मुंह क्लियर, हमारी आवाज clear, everything is clear. Gauss theorem तो ग, आ, हाँ, खुद काट लिया हमने एरिया। अब आप कहेंगे साहब ये प्रूफ में नहीं आएगा, कट जाएगा, ध्यान रखिएगा भाई, अपने आप माना तो अपने आप हट जाएगा बाद में। अब देखो तो ये एक तो ये आपका गॉसियन सरफेस, यहां पर जो एरिया वेक्टर डीए है और electric field ई है, दोनों पैरेलल हैं कि नहीं है। यहां पे आइए, यही डीए यहां लिया, एरिया वेक्टर इधर की तरफ, electric field इधर की तरफ, दोनों पैरेलल हैं कि नहीं है। यहां पे आइए, यहां पर electric field इधर की तरफ, एरिया वेक्टर इधर की तरफ, ये नंबर तीन, ये नंबर एक, ये नंबर दो, तो ये तीन जो है आपके गॉसियन सरफेस के सरफेस हो गए। तो जब हम electric flux through the whole Gaussian surface निकालेंगे, electric flux through the Gaussian surface, जिसको कि हम लिखते हैं phi E is equal to, तो देखिए हम पहले लिखेंगे E dot D A close integral, यहां वन लिख दें चलेगा, वन बोले तो फॉर फर्स्ट सरफेस। जब आप इसकी थ्योरी लिखेंगे तो फर्स्ट सेकंड थर्ड सरफेस को थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे ना आप, तीन surface, we are taking three surface, first this surface, second this surface, third this surface. तो we find the electric flux passing through the whole Gaussian surface. समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? तो ये जब वन लिखोगे तो समझ में आ जाएगी बात। प्लस क्लोज इंटीग्रल फर्स्ट यानी second surface E dot D A plus close integral third surface E dot D A. जरा देखिए, जरा फर्स्ट सरफेस को देखिए, फर्स्ट सरफेस में ई और डी ए के बीच में एंगल कितना है? जीरो। तो इसको आप close integral E D A लिख सकते हैं फर्स्ट सरफेस के लिए, प्लस सेकेंड सरफेस के लिए आप ई डी ए लिख सकते हैं। अब बताइए थर्ड सरफेस में ई और डी ए के बीच में कितना एंगल है? फ्लक्स विल बी जीरो, तो ये हो जाएगा जीरो। तो अब जरा देखिए, ये ई तो हो गया बाहर, डी ए बोले तो स्मॉल एरिया, इंटीग्रल बोले तो टोटल एरिया, टोटल एरिया कितनी आपने मानी है? ए, तो E into A plus E into A two E into A, ये आपने निकाला अपने कैलकुलेशन से। गॉस साहब को बुलाया नहीं, इनवाइट नहीं किया, वो देखते रहे, टप्पा मारते रहे कि क्या कर रहा है। अब according to Gauss theorem, according to Gauss theorem phi E क्या होता है? क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट। इसका डेरिवेशन आता है ना आपको, बोले हाँ बोल देते हैं पक्का। एक मिनट, इसका कैमरा साफ कर रहे हैं।
हाँ, तो Q यहां पर कितना होगा? इस जो आपने एरिया लिया इसका चार्ज कितना होगा? Q बोले तो इसका चार्ज, जितना एरिया लिया इसका चार्ज कितना होगा? आ, सिग्मा ए, एरिया दिया है भाई, भाई यार क्या जरूरत, मैंने रेडियस थोड़ी इसकी मानी है कुछ, हमने ऑलरेडी इसका रेडियस, तुम सही कह रहे हो, यू आर नॉट रॉन्ग, लेकिन चूंकि मैंने एरिया मान ली है ना उसकी, तो ये हो जाएगा sigma A upon epsilon naught. ये, ये गॉस साहब कैलकुलेट किए थे। तो आप क्या करेंगे, दोनों वैल्यूज को हम इक्वेट कर दें, तो equating equation 1 and 2, equating equation 1 and 2, तो ये हमने कहा टू ई ए और गॉस ने कहा sigma A upon epsilon naught, तो ई क्या हो जाएगा, sigma upon two epsilon naught. समझ में आई बात? तो electric field due to infinitely charged plane sheet, infinitely को अंग्रेजी वाले इन्फिनिटली भी बोलते हैं भाई, उसमें दिक्कत न करिएगा। माई सब्जेक्ट इज नॉट अंग्रेजी, my subject is Hindi, ए, सॉरी फिजिक्स। समझ में आई बात, प्रूफ बिल्कुल। अब लिखिए electric field, लास्ट हेडिंग इसकी है, electric field due to uniformly charge thin spherical shell. Electric field due to uniformly charged spherical shell. Shell. <clears throat> देखिए एक spherical shell है, शेल माने खोखला गोला है, तो आप जब चार्ज दोगे चूंकि वो, तो क्या होगा, वो चार्ज उसके आउटर सरफेस में हर जगह यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। यानी ये एक spherical shell है जिसकी रेडियस कैपिटल आर है और इसको प्लस क्यू चार्ज दिया गया जो यूनिफॉर्मली इसके आउटर सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया। ठीक है, अब ये जो चार्ज है ये electric field क्रिएट करेगा कहां पे? <coughs> तो एक बार हम बाहर इसके electric field निकालेंगे, एक बार इसके सरफेस पे निकालेंगे और एक बार इसके अंदर निकालेंगे। तो पहले तो मान लेते हैं कि सिग्मा जो है वो सरफेस चार्ज डेंसिटी है, सरफेस चार्ज डेंसिटी है। हमने चार्ज क्यों दिया है हमने बता दिया, लेकिन सिग्मा के टर्म में भी आ सकता है इसलिए हमने बताया। अब देखिए इसकी वजह से electric field निकालने जा रहे हैं। First case at external point, यानी जो हम जिस पॉइंट पे निकालना है वो एक्सटर्नल पॉइंट है। यहां पर एक पॉइंट है बाहर और यहां से इसकी जो दूरी है वो स्मॉल आर है, यानी हम कह सकते हैं जो हमारी दूरी है वो ग्रेटर देन कैपिटल आर है। तो इलेक्ट्रिक लाइंस को जरा पकड़ो, ये स्फीयर था और इसके बाहर आपको इलेक्ट्रिक लाइंस को पकड़ना है, तो बाहर जो सरफेस बनाओगे वो कैसा बनेगा? स्फीयर, स्फीयर बनेगा। तो हमने इन इलेक्ट्रिक लाइंस को पकड़ लिया, ऐसे ऐसे पकड़ लिया, यानी ये हमारा, आ क्या बात है, स्फीयर देख, स्फीयर भी कंफ्यूज हो गया कि मैं हूं क्या, अरे तुम स्फीयर ही हो। ये हो गया गॉसियन सरफेस। अब बिल्कुल वही डिटो शुरू हो जाओ। देखिए इस गॉसियन सरफेस का आपने एक स्मॉल एरिया एलिमेंट लिया और ये एरिया एलिमेंट और ये electric field, हर जगह electric field uniformly outward direction में होगा और हर जगह एरिया वेक्टर भी आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा। तो हर जगह electric field और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल कितना होगा? जीरो होगा। तो देखिए electric field, electric flux, sorry, electric flux passing through the entire Gaussian surface, total flux मैं निकाल रहा हूं। क्या फॉर्मूला होता है? ई डॉट डी ए का क्लोज इंटीग्रल। मैं इस सरफेस के बारे में बात कर रहा हूं जो बाहर है। अच्छा, तो close integral E D A cos zero one हो जाएगा, ई बाहर हो गया। ये जो गॉसियन सरफेस का टोटल सरफेस एरिया कितना है? Total surface area of Gaussian surface ये आ, आ, अभी इससे पहले किसने बोला? टू पाई आर किसने बोला क्या? फोर पाई आर स्क्वायर। अच्छा फोर, अच्छा ये गर्ल्स क्यों नहीं बोलती भाई, आंसर क्यों नहीं देती है? क्यों? देखिए आंसर देते रहा करो, बोलना भी बहुत जरूरी होता है ना, एक्स्ट्रा ना बोलो अलग की बात है, लेकिन थोड़ा आंसर दिया करिए। पावनी थोड़ा थोड़ा टेटे टे किया करिए, नहीं वो ताउते था ना उसी बता रहे हैं, कुछ बोलना बहुत जरूरी होता है। कहीं अगर वाइबा होगा जब आपका तो वहां बोलना पड़ेगा ना। अब जरा देखिए हमने फ्लक्स निकाला, अब गॉस साहब का नंबर आया, जगह नहीं बनती डायग्राम को जैसे, यहां लिख दें, अच्छा ये लिखिए पर, यही ऊपर वाले रब करेंगे, नहीं यहां लिखिए दे रहे हैं, by Gauss theorem, by Gauss theorem, गॉस ने क्या कहा था? Phi is equal to Q upon epsilon naught, और हमने क्यू चार्ज दिया है, देखिए क्यू के टर्म में हम आंसर लिखेंगे, यहां हमने प्लस क्यू चार्ज दे रखा है, तो हमारा फ्लक्स ये है, गॉस का फ्लक्स ये है, दोनों को इक्वेट कर दो, equating equation 1 and 2, equation 1 and 2, तो क्या आएगा आपका? ये नोट कर लो, इसको रब कर दें, बहुत ज्यादा किनारे हो रहा है। समझ में आ रही बात? नहीं, समझ में तो आ ही रही होगी, वो तो हम आपको जगाते रहने के लिए बाबा कहते हैं। ये नोट कर लीजिए यहां तक, ये वाला पार्ट रब करेंगे, फिर ये हेडिंग रब कर दें, हैं, हाँ, तो इक्वेटिंग इक्वेशन 1 एंड 2, तो एपी वाजपेयी के हिसाब से E into four pi R square और जो गॉस साहब यानी दोनों इक्वल हो गए, तो ई की वैल्यू क्या हो गई? One by four pi epsilon naught Q by R square. Actually यही तो electric field का फॉर्मूला होता है भाई। ये चार्ज जो होता है ना टोटल कहां पे माना जाएगा? सेंटर पे माना जाएगा, और क्यू चार्ज की वजह से आर डिस्टेंस पे जो electric field का फार्मूला हमने पढ़ा है वो यही पढ़ा है, तो अल्टीमेटली वही प्रूफ हो गया है, लेकिन थोड़ा गॉस का यूज करना था इसलिए हमने यूज कर दिया। अच्छा, अब हमने चूंकि सिग्मा मान रखा है तो सिग्मा के टर्म में आप निकालेंगे एक्चुअली ये, अब देखिए, अच्छा एज देखिए सिग्मा क्या होगा? चार्ज पर यूनिट एरिया। किसको चार्ज आपने दिया है? गॉसियन सरफेस को दिया है आपने भाई, चार्ज दिया है क्यू, किसकी एरिया से डिवाइड करेंगे सिग्मा आएगा, जिसको दिया है चार्ज आपने। आपने किसको चार्ज दिया है? कैपिटल आर वाले रेडियस को, यानी Q divided by 4 pi R square gives you sigma. सही कह रहा हूं नहीं कह रहा हूं?
मतलब ये कंफ्यूजन होता है ना कि भाई charge divided by area is equal to sigma, यानी कौन सा एरिया, जिसको चार्ज दिया उसका एरिया। तो Q की वैल्यू यहां से क्या निकलेगी, 4 pi R square into sigma. तो इस वैल्यू को उठाते हैं और इक्वेशन नंबर 3 में पुट कर देते हैं। Putting this value in equation number 3। पहले वाली की लैंग्वेज पकड़िएगा, सेकंड वही लैंग्वेज होगा। पुटिंग Q in equation 3, तो E is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught, Q की वैल्यू क्या होगी, 4 pi capital R square sigma upon small R square. 4 pi 4 pi cancel हो गया, तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन अलग कर दो, capital R square upon small R square. तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 4। तो ये आपका हो गया सिग्मा के टर्म में, ये हो गया चार्ज के टर्म में। क्योंकि चार्ज हमने दिया है और ये कोई इनफाइनाइट का, का लफड़ा था नहीं, तो चार्ज जानते हैं, तो क्यू के टर्म में भी वैल्यू आ सकती है और सिग्मा के टर्म में भी आ सकती है। इसको नोट करें। कैपिटल आर वो है जिसको हमने चार्ज दिया है, स्मॉल आर वो है जहां हमने उसको घेरा है electric field को। ये क्वेश्चन 3 और 4 को भी दिमाग में रखेंगे। देखिए केस 2, पहला केस था हमने जो पॉइंट लिया था, जिस पॉइंट पे electric field निकालना था, that was outside the that shell. अब अगर हम निकालें on the surface of shell, shell के सरफेस पे निकालना है, तो सिंपल सी बात है, स्मॉल आर की जगह कैपिटल आर कर दो, क्योंकि वो घेर तो रखा पहले से आपने, तो small R is equal to capital R हो जाएगा। तो यही वैल्यू इक्वेशन 3 में रख दो, यही इक्वेशन 4 में रख दो। तो बाय इक्वेशन 3 जो आपको electric field का फॉर्मूला मिलेगा वो मिलेगा 1 upon 4 pi epsilon naught, 3 and 4 दोनों एक साथ लिख रहे हैं, into Q by capital R square. और 4 में जब रखोगे तो E इज इक्वल टू आएगा sigma upon epsilon naught capital R square upon capital R square, क्योंकि स्मॉल आर की वैल्यू कैपिटल आर के इक्वल हो गई तो ये कट जाएगा। तो ये हो गया E is equal to sigma upon epsilon naught. तो ये electric field on the shell, shell के ऊपर electric field होता है। अब तीसरा केस लेते हैं। तीसरा के लिखो इनसाइड द शेल। तीसरा पॉइंट लिखिए इनसाइड द शेल, मतलब जो पॉइंट है वो इस शेल के अंदर है। ये नोट कर लिया।
Case 3, inside the shell, यानी small r is less than capital R, यानी हमारा पॉइंट इसके अंदर कहीं है। तो देखिए अब चूँकि लैंग्वेज आप पहले से लिख चुके हैं इसलिए यहां पर लैंग्वेज ज़्यादा नहीं लिखनी है, पहली वाली पूरी लैंग्वेज उतार देनी है। तो हमने क्या किया, ये स्मॉल आर बाहर कर दूं, ये हमने एक गॉसियन सरफेस खींचा, इसको electric field को पकड़ा, इसका नाम भी क्या है, गॉसियन सरफेस। ये आपकी जो डिस्टेंस है वो स्मॉल आर है। अब इसके छोटे से सरफेस से कहीं भी बना दो, यहां से electric field और डीए निकाला, तो electric flux through entire Gaussian surface, Gaussian surface phi E is equal to close integral E dot dA is equal to E into 4 pi r square. ये हमने इक्वेशन 1 डाल दिया, वो 1 2 अलग हो गए। अब जरा देखिए by Gauss theorem, Gauss theorem. अब बताइए जो आपने इस चार्ज को, मतलब ये जो आपने गॉसियन सरफेस खींचा है, क्या इसके अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है? इसके बाहर चार्ज रखा हुआ है। और किसी गॉसियन सरफेस के बाहर चार्ज रखा होता है तो फ्लक्स कितना होता है? अगर किसी भी गॉसियन सरफेस के बाहर चार्ज रखा होता है तो गॉसियन सरफेस से पास होने वाला टोटल फ्लक्स कितना होता है? जीरो नहीं होता है। तो आप लिख देंगे as Q is outside, outside the Gaussian surface, क्योंकि क्यू गॉसियन सरफेस से बाहर है। दोनों के इक्वेट कर दो तो बाई इक्वेशन 1 एंड 2, तो E into 4 pi r square is equal to 0, तो E is equal to 0, यानी गॉसियन सरफेस के, अ, अंदर, मतलब किसी, अ, सेल के अंदर electric field 0 होता है। Electric field due to two positively charged parallel sheets, जरा समझिएगा, ये पॉजिटिवली भी हो सकता है, निगेटिवली भी हो सकता है। अभी हम एक प्लेन शीट की वजह से electric field निकालना सिखा चुके हैं। क्या फॉर्मूला निकला था? Sigma upon two epsilon naught. जरा देखिए पीछे वाले पेज में लिखा होगा, किसी भी प्लेन शीट को चार्ज दिया था हमने तो उसकी वजह से उसके नजदीक एक electric field था sigma upon two epsilon naught. जरा देखिए, एक शीट ये है इस प्रकार से, ये शीट ऐसे है, हमने ऐसे रखा है तो ये दिखा दी, दिखा दिया आपको। एक शीट ये है और इन दोनों को हमने सेम चार्ज दिया है। अब चाहे इसको आप पॉजिटिव बोल दें चाहे निगेटिव बोल दें, हमने दोनों को पॉजिटिव चार्ज दिया है, दोनों को हमने पॉजिटिव चार्ज दिया है। अब यह भी हो सकता है कि दोनों को सेम चार्ज डेंसिटी हो, दोनों की सेम चार्ज डेंसिटी ना भी हो। तो हमने इसकी चार्ज डेंसिटी सिग्मा वन मान लिया है, इसकी चार्ज डेंसिटी सिग्मा टू मान लिया है। तो पहली प्लेट ये शीट वन है और ये शीट टू है, ठीक है। तो पहले हम electric field due to sheet one निकालते हैं। शीट वन ई वन मान लिया तो आएगा sigma one upon two epsilon naught. अभी डायरेक्शन किस पॉइंट पे निकाला हमको नहीं मालूम, ये हमको मालूम है पॉजिटिव से दूर होता है। और electric field due to sheet two E two निकालने तो sigma two upon two epsilon naught. जरा देखिए, अगर आपको electric field पी पॉइंट पे निकालना हो तो पी पॉइंट पे पहली दोनों शीट की वजह से electric field क्या होता, दूर की तरफ। तो जो सिग्मा वन पहली प्लेट की वजह से electric field होगा वो इससे दूर की तरफ होगा और ये इससे दूर की तरफ होगा। तो अगर मैं एट पी मतलब पी पॉइंट पर नेट electric field निकालूं तो E is equal to क्या निकलेगा, E one minus E two. अब आप कहेंगे E two minus E one होगा तो हो सकता है, वो तो डिपेंड करता है किसकी वैल्यू बड़ी है। तो ये क्या आएगा, one upon two epsilon common ले लो, sigma one minus sigma two. तो ये electric field निकल आया, ये क्वेश्चन नंबर वन डाल दो। समझ में आई बात? अब आप कहेंगे यार समझने जैसी कोई बात ही नहीं है। बात तो नहीं है लेकिन बात है। अच्छा, अगर ये पॉइंट बाहर होता, हमने इस पॉइंट का नाम दे दिया पी डैश, वो इधर भी हो सकता है इधर भी हो सकता है। अब आप कहेंगे क्यू मान लीजिए, क्यू मानने में कंफ्यूजन है, यहां पर क्यू नाम चार्ज का है। तो जब यहां पे पहुंचेंगे तो पहली प्लेट से भी दूर की तरफ, दूसरी प्लेट से भी दूर की तरफ, यहां पे आओ, पहली प्लेट से भी दूर की तरफ, दूसरी प्लेट से भी दूर की तरफ। तो अगर पी डैश पे electric field निकालें एट पी डैश, ई की वैल्यू क्या निकलेगी, E one plus E two, यानी कि E is equal to sigma upon, sorry, one upon two epsilon naught sigma one plus sigma two. ये क्वेश्चन नंबर टू डाल दीजिए। बात समझ में आई? तो ये हो जाएगा one upon two epsilon naught sigma one plus sigma two, ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। ठीक है, ये न्यूमेरिकल में अक्सर मिलेगा और एक जगह अगले चैप्टर में होगा, वो भी मैं बात करता हूं। हो गया। अच्छा, इसमें एक केस ये भी हो सकता है कि दोनों के सरफेस चार्ज डेंसिटी सेम भी हो सकता है। तो यहां पर एक स्पेशल केस आप ले सकते हो, यहां लिखे दे रहे हैं, एक इस, यहां लिखे दे रहे हैं, यहां पर एक स्पेशल केस ले सकते हो, स्पेशल केस कि अगर sigma one is equal to sigma two is equal to sigma हो जाए, अगर ऐसा हो जाए तो बाई इक्वेशन वन ई कितना निकलेगा, जीरो हो जाएगा। यानी अगर दोनों की जो सरफेस चार्ज डेंसिटी सेम होगी तो इनके बीच में electric field जीरो होगा। ठीक है, और बाई इक्वेशन टू यहां लिखेंगे ई तो आएगा सिग्मा अपान एप्सिलॉन नॉट, क्योंकि sigma plus sigma two sigma two cancel हो जाएगा, तो ये electric field आएगा अगर दोनों की चार्ज डेंसिटी सेम हो जाए तब। तो ये टॉपिक हो गया।
दूसरा है इसमें electric field due to two oppositely charge parallel sheet. अगर अपोजिटली चार्ज है ये, मतलब अपोजिट चार्ज है, ये प्लस है और दूसरी वाली प्लेट माइनस है। अब आप कहेंगे आप तो सस्ते में निपटे जा रहे हो, आप तो उसी बना दियो, हम क्या करें, तुम दोबारा बनाओ। तो ई वन ई टू तो सेम निकलेगा, डायरेक्शन बदल जाएगी। अब देखिए जब पी पॉइंट पे आप आओगे, पी पॉइंट पे, तो चूंकि ई वन क्या होगा, प्लस से दूर, और ई टू होगा माइनस की ओर, तो जब पी पॉइंट पे निकालोगे तो ये क्या हो जाएगा, दोनों प्लस हो जाएंगे, ठीक। और जब पी डैश पे आओगे तो यहां पर क्या होगा, ई वन क्या होगा, प्लस से दूर, और ई टू क्या होगा, प्लस माइनस की ओर। यहां पर ई वन जो होगा प्लस से दूर और ई टू होगा माइनस की ओर, तो पी डैश पे यहां माइनस लग जाएगा। और स्पेशल केस में ये इक्वेशन टू बनेगा जीरो, यहां पर जीरो आएगा, और ये इक्वेशन वन बनेगा, यहां पर हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। दोबारा।